Hey guys, very good evening. स्वागत करते हैं आप सभी का Adda247 पे। और आप सब ज्वाइन कर रहे हैं, आ रहे हैं, सबको सबको आप welcome है। मैं अभिषेक गुप्ता आप सभी का Adda247 पे welcome करता हूं। और आज का करंट अफेयर, पूरे दिन की जो ताज़ा घटनाएं हैं, जो ताज़ा घटनाक्रम हुआ है, वो सारे घटना कल की पीडीएफ नहीं मिली सर, लग गई है बेटा, कल की पीडीएफ मैंने लगा दी है, उसमें लगवा दी है, आपको मिल जाएगी। अगर नहीं लगी तो मैं अभी चेक करके लगवा दूंगा, अभी नाइट में ही लग जाएगी, ठीक है। आप बेफिक्र रहिए, पीडीएफ सबको मिलेगी, ठीक है ना प्रमोद। चलो भाई, तो हम भी आप लोग welcome करो, मैं भी आप सभी का welcome करता हूं। और आज की जो दिन की ताज़ा खबरें रही हैं उनके ऊपर एक बार हम लोग बात करेंगे। और आज बहुत ही कुछ जो समिट्स हैं, जो चीज़ें हैं वो हुई हैं, तो यार फटाफट सब पहले सबको जोड़ना शुरू करो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अब आ जाओ जल्दी से, आज 16 जुलाई का करंट अफेयर, यानी कल जो पेपर्स में आने वाला है उसको हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। मंडे टू सैटरडे आपके साथ हूँ मैं Adda247 पे। तो अब आ जाते हैं ज़रा, आज हम लोग क्या क्या करेंगे पहले ये देख लो। पहले तो आज का करंट अफेयर करेंगे। क्या करेंगे मेरे भाई? आज का करंट अफेयर करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। 16 जुलाई का करंट अफेयर करेंगे हम। सेकंड थिंग is that जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आज हम लोग कुछ फेमस पर्सनालिटी के बारे में जानेंगे। आज आज मतलब सेशन के लास्ट में जब आपको क्वेश्चंस मैं करा दूंगा आज के सारे इंपॉर्टेंट्स, तो सेशन के लास्ट के बारे में हम लोग एक बार फेमस पर्सनालिटी के बारे में बात करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, चाहे वो UPSC का, चाहे State PCS, चाहे कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, ये फेमस पर्सनालिटी आपसे पूछी ही जाती हैं। तो आज का यार दिन बहुत ज़बरदस्त है, आज कई चीज़ें हुई हैं। और एक चीज़ और आपको बता दें कि आज 15 जुलाई है, आज की डेट जो है वो 15 जुलाई है, और 15 जुलाई जो है वो इंडिया में स्किल डे के नाम से जाना जाता है। आज ही स्किल डेवलपमेंट की स्थापना हुई थी। पीएम मोदी जो हमारे हैं, प्राइम मिनिस्टर जी जो हैं, उन्होंने 2016 में I think इसकी घोषणा की थी। और स्किल के तहत क्या किया गया, लोगों से कहा था आप स्किल होइए, री स्किल होइए और आप स्किल होइए, इन तीन चीज़ों पे सबसे ज़्यादा बात की गई थी, ठीक है। तो चलो आज के पहले क्वेश्चन पे आते हैं। इससे पहले आपको बता दें, सक्सेस UPSC प्रीलिम्स बैच चल रहा है, पेपर वन और पेपर टू का, जिसमें दोनों की तैयारी कराई जा रही है। 9 जुलाई से ये बैच शुरू हो चुका है। और आप ये जान लीजिए कि जो सबसे बेस्ट फैकल्टी है रविंद्र आई की, वो Adda247 पे है, वो ये बैच ले रहे हैं और 4000 के आसपास ये बैच पड़ रहा है। तो जिनको भी रिक्वायरमेंट है वो ये बैच ले जरूर, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। आज का देखो ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है, जो सबसे ज़्यादा आज की ब्रेकिंग न्यूज़ रही है वो क्या रही है, आपको बता दें कि रिलायंस इंडस्ट्री की जो है एनुअल मीटिंग आज हुई है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की अगर हम बात करें, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की, तो आज एनुअल मीटिंग हुई है। एक मिनट वेट करिएगा आप बेटा, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की एनुअल मीट हुई है। आ, एक मिनट वेट जरा मैं इसको ठीक कर लूँ।
ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की एक मीट हुई है। जब तक ये ठीक हो रहा तब तक मैं आपको ऐसे ही बताता जा रहा हूँ कि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की आज मीट हुई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट मीट हुई है। इस मीट में हुआ क्या है मैं आपको बता दूं कि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की मीट हुई है मुकेश अंबानी जी ने शुरू किया है और आज कई घटनाएं हुई हैं। इन्होंने कहा है कि आने वाले तीन साल में पचास करोड़ लोगों को जोड़ेंगे। कितने लोगों को जोड़ेंगे? इन्होंने बोला है पचास करोड़ लोगों को जोड़ने की बात कही है कि फिफ्टी करोड़ लोगों को। अब देखो यार हमारा ये चल नहीं रहा है मार्कर, मैं थोड़ा सा आपको ऐसे ही बता देता हूँ, जो स्टाइलस है वो चल नहीं रहा है। मैं आपको बता देता हूँ कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की जो आज मीट हुई है उसमें इन्होंने बोला है कि पचास करोड़, नोट कर लीजिएगा आप लोग कहीं भी, आने वाले टाइम में पचास करोड़ लोगों को, यानी तीन साल में पचास करोड़ लोगों को ये जोड़ लेगा आपका अपने रिलायंस अपने सिस्टम से। दूसरा फाइव जी सर्विसेज शुरू कर रहा है, आने वाले कुछ सालों में, कुछ ही समय में ये फाइव जी सर्विसेज शुरू कर देगा और भारत को टू जी मुक्त कराएगा। प्रेजेंट टाइम में भारत में जो टू जी यूजर्स हैं वो टोटल मिला के थर्टी फाइव थाउजेंड है, यानी कि पैंतीस हज़ार जो है इस समय भारत में टू जी यूजर्स हैं जो टू जी यूज़ कर रहे हैं। रीज़न यह है कि वो इतने महंगे मोबाइल शायद नहीं खरीद पा रहे हैं, इसलिए टू जी यूजर्स जो है वो क्या है, ज़्यादा हैं। ठीक है, चलो आ गया भाई। मैं आपको बता दूं आज कुछ घटनाएं हुई हैं। ये इनकी फोर्टी थ्री एनुअल मीट है, फोर्टी थर्ड ये एनुअल मीट है इनकी, फोर्टी थर्ड एनुअल डिजिटली शुरू की गई है, यानी कि ये मीट जो है वो ऑनलाइन हो रही है, ये पूरी मीट ऑनलाइन कराई जा रही है, ऑनलाइन मीट हो रही है। इस मीट की एक खासियत याद रखिएगा कि गूगल जो है, आप जान लीजिए गूगल जो है, गूगल ने इसमें एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। अगर हम बात करें तो thirty three thousand seven thirty seven crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया है गूगल ने। गूगल ने ये इन्वेस्टमेंट किया। अभी मैं आपको कुछ दिन पहले रिलायंस के बारे में आपको बता रहा था, तो रिलायंस उस समय क्या था सिस्टम कि इसमें टोटल मिलाकर के जो है ट्वेंटी ट्वेल्थ ट्वेल्थ कंपनियां इन्वेस्टमेंट कर चुकी है, जिसमें फेसबुक है, ट्विटर है, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो इन्वेस्ट कर चुकी है रिलायंस में। और गूगल जो है वो तेरहवें नंबर की कंपनी है जिसने इसमें इन्वेस्ट किया है और एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है, मैं बता दूं। और इनका जो लक्ष्य है वो थ्री इयर्स में कितने यूजर्स करना है, फिफ्टी करोड़, यानी आधा भारत रिलायंस जियो पे लाना चाह रहे हैं। और इसके साथ साथ भारत में प्रेजेंट टाइम में जो टू जी सर्विसेज यूज कर रहे हैं वो थर्टी फाइव करोड़ लोग हैं। कितने करोड़ लोग हैं? थर्टी फाइव करोड़ लोग हैं। इनके लिए सस्ता फोन निकाल करके और उनको फाइव जी सर्विसेज देना, यानी कि जो इन्होंने अपना प्लान आउट किया है कि फाइव जी सर्विसेज लाना है और भारत को टू जी मुक्त बनाना है, यानी टू जी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देना है। और ये इनका एम है, जो रिलायंस का आज जो मीटिंग हुई है उसका एम है। तो अभी चल रहा है, इसमें नीता अंबानी भी बोली है, मुकेश अंबानी भी बोले हैं, सभी लोगों ने बोला है। और आपको हम बता दें कि मुकेश अंबानी जी जो हैं अभी 14 जुलाई को डिक्लेयर किया गया है कि विश्व के छठे सबसे पैसे वाले हैं, सबसे धनी रिचेस्ट पर्सन विश्व के सिक्स नंबर पे आते हैं। पहले ये सेवेंथ नंबर पे आते थे, अब कितना नंबर पे आने शुरू हो गए, सिक्स नंबर पर आना शुरू हो गए हैं। ठीक है, चलो गाइस अब हम लोग फटाफट क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। तो रिलायंस की जो आज समिट हुई उसके बारे में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दिए हैं, आगे क्वेश्चंस भी लगाए हैं उस पर भी हम बात करेंगे। तो चलो भाई पहला क्वेश्चन इसका हम लोग शुरू कर देते हैं। विच स्टेटमेंट, देखिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में यहाँ पर आज बात की गई है। एक धूमकेतु यानी एक कमेट है जो पृथ्वी के करीब से गुजरने जा रहा है और भारत में आपको ये 22 जुलाई को बहुत बढ़िया दिखाई पड़ेगा, एकदम दिखाई पड़ेगा, पास से जाते हुए दिखाई पड़ेगा और पृथ्वी पे 20 दिन दिखाई पड़ेगा। कितने दिन दिखाई पड़ेगा? 20 डेज दिखाई पड़ेगा। तो इसका आंसर सब लोग देना शुरू करो। Which statement are true about the Neowise comet, यानी कि नियोवाइस जो कमेट आ रहा है उसके बारे में क्या। Neowise comet is was discovered by the ISRO on 27 March 2020, यानी इसरो द्वारा 20 मार्च को या 27 मार्च को खोजा गया है। Neowise comet will be visible from the earth next time in the year 8786, almost 6000 year later, यानी कि अब जब ये दोबारा दिखाई पड़ेगा वो 6 साल बाद दिखाई, सॉरी 8786 में दिखाई पड़ेगा, यानी 6000 साल के बाद दिखाई पड़ेगा। The rare comet will be visible with the naked eye और यूजिंग, ठीक है, using binoculars for 20 minutes for the next 20 days, यानी कि ये यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये दुर्लभ धूमकेतु है, नग्न आंखों के साथ दिखाई पड़ेगा, यानी कि बहुत कम धूमकेतु होते हैं जिनको कि हम देख पाते हैं अपनी अपनी नेकेड आईज से देख पाते हैं। बहुत कम धूमकेतु ऐसे होते हैं जो पृथ्वी के पास से गुजरते हैं। The comet will be closest to earth on twenty second July, यानी 22 जुलाई को ये पृथ्वी के सबसे करीब आ जाएगा, a distance of about 103 million kilometres, ये सबसे करीब आ जाएगा। तो बताओ भाई इसमें कौन कौन से स्टेटमेंट सही है? पहला, दूसरा, तीसरा सही है, दूसरा, तीसरा, चौथा सही है, पहला, तीसरा, चौथा सही है, या ऑल आर ट्रू, या कि सारे सही हैं। चलो भाई फटाफट आंसर देना शुरू करो, आपके आंसर्स नहीं दिखाई पड़ रहे भाई, जल्दी जल्दी आंसर देना शुरू करो इसका। एक बार यार तुम लोगों के आंसर देख लो, अभी आंसर नहीं दिखाई पड़ रहे मुझे आप लोगों के। हाँ भाई चलो बहुत बढ़िया, सब लोग जुड़ गए। अब मुझे दिखाई पड़े आपके comments. Hi sir, hello sir, Mukesh, Ravindra, Abhishek, Pushpendra, Raju Patel, Chandan, Raja Patel, Royal Khan, Pramod Kumar, सभी स्टूडेंट के लिए करें जो लाइव देख रहे हैं। हाँ सभी के लिए कर रहे हैं मेरे भाई, सभी के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो धूमकेतु है वो क्या है कि अब धूमकेतु के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, कमेट क्या होता है। कमेट के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि कमेट होते क्या हैं। देखो कमेट जो होता है जब पृथ्वी बनी थी, यानी जो प्लेनेट बने थे, जब प्लेनेट बने थे, आप तब तक आंसर बताओ इसका, मैं देख रहा हूँ इसमें आंसर, ठीक है। तब तक आप लोग आंसर बताया, डी बताया, प्रमोद ने बताया इसका answer do all are true, ठीक है, ऑल आर ट्रू बता रहे हो। रविंद्र ने भी डी बताया है, और किसने डी बताया है, आशु ने भी फोर बताया। लेकिन एक चीज पहले देख लो, मैं आपको यहाँ पहले समझ लो, आंसर गलत है आप लोगों का, पहले बता दूं। देखो कमेट क्या होता है कि ये ये गैस, डस्ट या आइस, बर्फ, किसी भी चीज से बने हुए ये पिंड होते हैं। और ये बने कब थे? जब जब प्लेनेट बन रहे थे, जब प्लेनेट बन रहे थे तब ये बने थे। हुआ क्या था, एक टू स्टार थ्योरी है। कौन सी थ्योरी है? Two star theory.
एक टू स्टार थ्योरी है, और टू स्टार थ्योरी होती क्या है ये मैं आपको बता दूं कि ये जो टू स्टार थ्योरी है वो ये कहती है कि जितने भी, जब सूर्य जो है, ये जो सन है, सन के पास से एक और छोटा सा तारा गुजरा तो इसके आकर्षण से इस तारे का छोटा सा पार्ट टूट के अलग हो गया। जब छोटा सा पार्ट एक टूट के अलग हो गया, इसी से नौ ग्रह बने, जो नौ नौ प्लैनेट्स हैं वो इसी से बने हैं, या आठ प्लैनेट जो आप बोलते हैं वो इसी से बने हुए हैं। साथ ही साथ इसके क्या हुआ कि कुछ ये अलग होने लगे, इससे छोटे छोटे से धूमकेतु भी अलग हो गए, क्षुद्र ग्रह अलग हो गए, जो एस्ट्रॉयड होते हैं वो भी अलग हुए। तो धूमकेतु की रचना भी, संरचना जो है वो यहीं से बना है। और मैं आपको बता दूं जितने कमेट्स होते हैं वो भी सूर्य का चक्कर लगाते हैं, लेकिन इनके साथ प्रॉब्लम एक है कि ये बहुत छोटे होते हैं तो कई बार अपने रास्ते से भटक जाते हैं, कई बार इधर उधर चले जाते हैं, तो इनके साथ ये एक इशू होता है जिसकी वजह से ये इधर उधर घूम जाते हैं। तो देखो अब इसके बारे में कौन सा सही है, आप लोगों ने डी आंसर दिया, बहुत लोगों, कुछ लोगों ने ऑप्शन बी दिया, दूसरा तीसरा चौथा, जिसने भी बी ऑप्शन दिया ये बी ऑप्शन एकदम सही है। और मैं आपको बता दूं कि जो नियोवाइज धूमकेतु केतु है, जो पहला क्वेश्चन 27 मार्च 2020 को इसरो ने खोजा था, इसरो ने नहीं खोजा था, इसको नासा ने खोजा था। किसने देखा था सबसे पहले? नासा ने खोजा था नियोवाइज को, बस यही यही गलत था, तो नासा सही कर लीजिए, आने बाकी सारे इसके सही हैं। ये 22 जुलाई को पृथ्वी के सबसे करीब होगा और आप अपनी छत पे जाकर भी देख सकते हैं। सबसे बड़ी क्वालिटी इसकी कि इसको छत पे जाइए और आराम से देखिए, ठीक है। तो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट इस सेशन को शेयर करो और ये कंटेंट आपको कहीं मिलेगा नहीं, आप फटाफट इसको शेयर करिए, ठीक है। चलो भाई, इसके आंसर्स मैंने लगा दिए हैं कि कब दिखाई पड़ेगा, कैसा क्या क्या है। अगला क्वेश्चन देखो रिलायंस के बारे में ही है, जो रिलायंस से रिलेटेड अभी मैंने डिस्कशन आपसे किया कि Reliance Industries chairman and MD Mukesh Ambani will hosting the first ever virtual AGM of conglomerate. Consider the following statement. In statements पर ध्यान दीजिए। The Reliance Industries Limited AGM 2020 will be held through video conferencing. Video conferencing के थ्रू हो रही है। Mukesh Ambani become the seventh richest person in the world on July 14, 2020 after he overlooked Larry Page as per the Bloomberg Billionaires Index. यानी ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के हिसाब से ये सातवें नंबर के सबसे रिचेस्ट पर्सन है, ठीक है। नेक्स्ट इसका जो ऑप्शन है वो ये है कि Reliance Industries Limited recently become the first listed Indian company to cross 12 lakh crore in market capitalisation. Reliance Industries Bharat की वो पहली कंपनी है जिसने 12 लाख करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन कर लिया है। एक बहुत बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन इन्होंने किया है। तो चलो भाई इसका आंसर बताओ कौन कौन सा सही है। पहला रॉन्ग है, दूसरा रॉन्ग है, दूसरा और तीसरा रॉन्ग है, या ऑल आर ट्रू है, या सभी सही है। जल्दी से फटाफट आंसर देना शुरू करो, बताओ भाई कौन कौन सा सही है। पहला रॉन्ग है, दूसरा रॉन्ग है, दूसरा और तीसरा रॉन्ग है, ऑल आर ट्रू, कौन कौन सा है जल्दी जल्दी बताओ फटाफट। हाँ भाई आंसर नहीं आ रहा है।
Option B, option B, option B तो ये पहले के बारे में आप बात कर रहे हैं। Option D all are true, ठीक है, उपासना ने आंसर दिया है डी ऑल आर ट्रू। और कोई आंसर देगा इसका? चलो मैं बता देता हूँ इसका आंसर। अभी मैंने आपको जब शुरुआत में पढ़ाया तो एक चीज़ मैंने पढ़ाई थी कि मुकेश अंबानी जो है वो भारत के जो आ, दुनिया है उसमें सातवें नंबर के नहीं छठे नंबर के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं, सिक्स नंबर के। कितने नंबर के? सिक्स नंबर के जो है वो बने हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा केवल यही गलत है सेकंड वाला, बाकी सारे सही है, यानी ये आंसर होगा इसका बी, इसका आंसर होगा बी, सेकंड केवल गलत है, बी इज रॉन्ग। प्रमोद यार वेरी गुड, प्रमोद आपने एकदम सही आंसर दिया है, बी इसका जो है वो गलत है, ठीक है। अब आ जाओ, ये देखो इसके आंसर्स मैंने लगा दिए। और एक चीज ध्यान रखना कि 12 लाख करोड़ रुपए, भारत की ये सबसे बड़ी कंपनी है जिसने 12 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन कर लिया है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई। अब अगला क्वेश्चन जो है वो देखो पीएम नरेंद्र मोदी से रिलेटेड है और आप बताइएगा कि इसमें कौन सा सही है आपके हिसाब से। देखो अभी क्या हुआ है कि एक वर्चुअल समिट हुई है, PM Narendra Modi is virtually address the ECOSOC. ECOSOC क्या है ये भी मैं बताता हूँ। On United Nation seventy fifth anniversary on July seventeen, on July seventeen, which statement is true regarding this, ठीक है, इसके संबंध में क्या सही है। तो इकोसॉस द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित किए जाने वाले उच्च स्तरीय खंड का विषय कोविड नाइन्टीन के बाद बहुपक्षवाद पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर हमें किस प्रकार यूएन की आवश्यकता है, ये क्वेश्चन है। United Nation Economy and Social Council, इसका जो फुल फॉर्म होता है इकोसॉस का, United Nation Economy and Social Council, and Social Council, ये इसका फुल फॉर्म होता है जो आपका इकोसॉस है। इसकी मीटिंग हुई है on June 17 2020, India won the non permanent seats for the eighth time with 184 votes out of the total 192 polled. The first meeting of UN ECOSOC was held on January 23, 1946 in New York. अब आपको ये बताना है कि भाई इसमें कौन सा सही है और कौन सा गलत है। बताओ भाई, पहला केवल पहला है, दूसरा तीसरा, पहला दूसरा या ऑल आर ट्रू। क्या आंसर दे रहे हो भाई? आशु आपने एक आंसर दिया है इसमें, ए, यानी कि देख लो एक बार क्या आंसर होगा इसका। देखो एक चीज याद रखना, ये पहला सही है, ये दूसरा सही है, और आपको बता दें जो इकोसॉस है, ये जो इकोसॉस है इसकी पहली बैठक जो हुई थी वो 23 जनवरी 46 को हुई थी, ये बिल्कुल सही है, लेकिन इसकी बैठक न्यूयॉर्क में नहीं हुई थी, लंदन में हुई थी। याद रखिएगा कहाँ पे हुई थी, लंदन में हुई थी इसकी पहली बैठक। और मैं आपको बता दूं इसका जो इकोसॉस का हेडक्वार्टर है वो भी न्यूयॉर्क में है। इकोसॉस का हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यूयॉर्क में ही है। और ये जो समिट हो रही है जिसमें ये बोले हैं, क्या नाम है आपका, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जिसने बोला है वो भी न्यूयॉर्क में हो रही है, समिट भी न्यूयॉर्क में हो रही है, लेकिन जो पहली समिट है वो आपकी कहाँ पे हुई थी, लंदन में हुई थी। बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि फर्स्ट समिट आपकी लंदन में हुई थी। Clear everyone?
ठीक है। और एक चीज और याद रखना कि इकोसास की उद्घाटन अध्यक्षता भारत के श्री रामास्वामी मुदलियार ने की थी। ये सबसे पहले बंदे थे जो इकोसास में जिन्होंने भारत की अध्यक्षता की थी। ध्यान रखिएगा, इनका नाम याद कर लीजिए, श्री रामास्वामी मुदलियार। जो जो पहली बैठक हुई थी इसमें इसकी अध्यक्षता अध्यक्षता की थी। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बताओ भाई नाबार्ड के क्वेश्चन आ गया, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है। Which statement is true regarding the NABARD? The National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD on July 30 announced the rupees 5000 crore of refinance scheme for the financial institution. देखो नाबार्ड का एक काम मैं आपको बता दूं कि क्या होता है। हमेशा जब भी नाबार्ड वर्ड पढ़ेंगे तो आपका रीफाइनेंस आएगा। रीफाइनेंस क्या होता है मैं अभी आपको बताता हूँ। हमेशा रीफाइनेंसिंग की बात करता है। And bank and order to provide the finance to the beneficiaries of its 2150 watershed development project. देखो यार एक बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है ये वाटर शेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की यहाँ बात हो रही है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा और नोट करिएगा आपको जहां भी मन हो। NABARD made the announcement in the first digital Chaupal, digital Chaupal के भी इसने आयोजना की थी, which was organised to mark its thirty ninth foundation day. Thirty nine foundation पे किया गया है। नाबार्ड का एस्टेब्लिशमेंट कब है आपको बता दें, ट्वेल्थ जुलाई 1982 में बना था। नाबार्ड की स्थापना ट्वेल्थ जुलाई 1982 में हुई थी, रामास्वामी जी के प्रयास से हुई थी। ठीक है। According to NABARD around 5000 primary जो एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज होती हैं will be upgraded by computer, इनको कंप्यूटर से अपग्रेड कर दिया जाएगा 2020 तक। और 15,000 जो है वो कर दी, 5,000 की जाएंगी 2020 में, 15,000 की जाएंगी 2020 में, फिर 15,000 की जाएंगी आपकी टोटल मिलाकर के 2023 में, यानी पैंतीस हज़ार, thirty five thousand P A C S जो सी एस जो है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज जो है उनको कंप्यूटर से अपग्रेड कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, फाउंडेड इन 1945, ये कुछ आप अलग लिख रहे हो। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अब अब देखो इसमें कौन कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है ये आपको बताना है, पहले दूसरे तीसरे में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। लेकिन इसको बताने से पहले मैं हिंदी में लगा देता हूँ इसको। नाबार्ड के संबंध में कौन सा सही है, National Bank for Agriculture Rural Development है जो वाटर शेड अपना प्रोवाइड करेगा। ठीक है, जुलाई को अपने 2150 वाटरशेड विकास परियोजना के लाभार्थियों को वित्त प्रदान करने के लिए वित्तीय संस्थानों और बैंकों के लिए 5000 करोड़ रुपए की पुनर्वित्त की घोषणा की है, रीफाइनेंस की घोषणा की है। उनतालीसवें दिवस पे ई चौपाल यानी डिजिटल चौपाल कराई है और ये इतने इतने डेवलप किए जाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूं, वाई is called <laughs> ठीक है, देखो मैं आपको बता दूं नाबार्ड 12 जुलाई 1982 को बना हुआ था। और एक चीज़ बता दें, ये जो वाटर शेड प्रोग्राम है बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, मैं आपको दिखा दूं। एक आपने वर्ड सुना होगा पूरा, पूरा वर्ड सुना आपने? पूरा क्या प्रोग्राम है बताएगा कोई हमें कि पूरा कौन सा प्रोग्राम है? पूरा एक जो प्रोग्राम है इसके बारे में कौन बता सकता है मुझे? बताओ भाई पूरा क्या है? ठीक है, देखो पूरा का मैं फुल फॉर्म बता दूं, देखो एपीजे अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम जी ने ये पूरा को डिज़ाइन किया था। इनकी एक किताब थी, इनकी किताब का नाम था टारगेट थ्री बिलियन। इनकी एक किताब का नाम है जिसका नाम है टारगेट थ्री बिलियन। ये किताब का नाम याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। एपीजे अब्दुल कलाम की किताब का नाम था टारगेट थ्री बिलियन। ये दो लोगों ने मिलकर लिखी थी। आधी की किताब जो थी एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखी थी, एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखी थी, और आधी किताब जो थी वो सृजन पाल सिंह ने लिखी थी। किसने लिखी थी? सृजन पाल सिंह ने लिखी थी। तो टारगेट थ्री बिलियन क्या था, इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी पावर इन सब चीज़ों के बारे में बात की थी एपीजे अब्दुल कलाम ने। लेकिन मैं बता दूं इसी में पहली बार पूरा वर्ड का भी यूज़ किया गया था। कोई पूरा का फुल फॉर्म बताएगा मुझे? पूरा का फुल फॉर्म एनीवन, जो कोई पूरा का फुल फॉर्म बता, आ, बता सके? मैं because <laughs> पूरा का फुल फॉर्म कौन बता सकता है यहाँ पर, बताओ भाई। तो पूरा की फुल फॉर्म अगर मैं आपको बताऊं तो प्रोवाइड, देखिए provide urban amenities in rural areas, यानी कि जो शहरों की सुविधाएं वो गांव में पहुंचाना, ये पूरा की फुल फॉर्म है। तो पूरा में ही सबसे पहली बार इसकी स्थापना, पूरा की जो स्थापना एपीजे अब्दुल कलाम ने की थी, एपीजे अब्दुल कलाम ने की थी। और मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा है, पूरा में सबसे पहले इन्होंने बताया था कि वाटर शेड प्रोग्राम को डेवलप कीजिए। वाटर शेड प्रोग्राम क्या है कि भारत में पानी की बहुत कमी होती है, तो इन्होंने क्या कहा था कि जो पानी बरस रहा है, यानी जो बारिश का पानी, जैसे इस समय बरसात हो रही है, तो ये जो बारिश का पानी है इसको आप इकट्ठा कर लीजिए। बारिश के पानी को क्या करिए, इकट्ठा कर लीजिए और बारिश के पानी से फिर सिंचाई का, सिंचाई में यूज़ कीजिए। तो किसानों के लिए ये किया गया था कि बारिश के पानी को इसको यूज़ किया जाए। तो इसमें से देखो भाई सही कौन सा है वो आप देख लो, इसका आंसर क्या होगा ये बता दो। आंसर इसका जो है वो डी है, ऑल आर ट्रू, यानी जितने स्टेटमेंट ऊपर दिए गए, पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट, तीसरा स्टेटमेंट, ये तीनों स्टेटमेंट ट्रू है। तो पूरा की फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना भाई, पूरा की फुल फॉर्म को ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। क्लियर एवरीवन? ठीक है भाई, चलो डी इसका आंसर है। मैंने बाकी सब चीजें आपको बता दी क्या क्या है। अगला क्वेश्चन देखो, which statement is not true, इन सब में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है बताना भाई। 15 July is celebrated as a world youth skill day. 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। सेकंड इसका जो पॉइंट है मैं आपको बता दूं कि सेकंड इसका पॉइंट है the day has marked the fourth anniversary of the launch of skill India mission, यानी आज चौथा साल पूरा हो गया स्किल इंडिया मिशन को। In PM Modi gave the new mantra to youth on this day, skill, re skill and up skill. Skilled होइए, दोबारा स्किल्ड होइए और अपनी स्किल को अपग्रेड कीजिए। PM Modi dedicated this day to the youth. PM Modi ने इस इस दिन को यूथ को डेडिकेट किया है। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सत्य नहीं है। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन कौशल भारत मिशन का शुभारंभ की चौथी वर्षगांठ है। पीएम मोदी ने इस दिन युवाओं के लिए एक नया मंत्र दिया है, skill, re skill and up skill. PM Modi ने इस दिन को युवाओं को समर्पित किया है। तो मैं आपको बता दूं कि देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जैसे पीएम मोदी की अगर बात करें 2016 में इन्होंने पीएमकेवीवाई की भी शुरुआत करवा दी थी। पीएमकेवीवाई क्या होता है? ये पहले से थोड़ा सा आ रहा था, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है, स्किल करने के लिए ये योजना है। उससे पहले नई रोशनी और दुनिया भर की योजनाएं चलती थी। इसके बाद प्रधानमंत्री ने कहा कि पीएमकेके बनाए जाएंगे। अब पीएमकेके बनाए जाएंगे यानी कि प्रधानमंत्री कौशल केंद्र बनाए जाएंगे। प्रधानमंत्री कौशल केंद्रों में लोगों को नंबर ऑफ स्किल्स की जानकारियां दी जाती थी, उसकी तैयारियां कराई जाती थी। प्रमोद, आपने आंसर दिया है पहले डी, फिर दिया है बी, तो इसको एक बार आंसर को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो पीएमकेके की अगर हम बात करें, प्रधानमंत्री कौशल केंद्र की बात करें, तो यहाँ कौशल केंद्र में युवाओं को पूरी तरीके से स्किल्ड बनाया जा रहा है, उनको ट्रेनिंग दी जा रही है, चाहे वो प्लम्बर की हो, चाहे वो कढ़ाई सिलाई बुनाई की हो, चाहे किसी भी चीज़ की हो, यहाँ पर पूरी ट्रेनिंग दे करके उनको ट्रेंड किया जा रहा है। क्योंकि गवर्नमेंट जॉब बहुत ज़्यादा नहीं है तो लोगों को स्किल करके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पर जोर दिया जा रहा है। गवर्नमेंट का जो एम है इसके द्वारा, ये भी ध्यान रखेगा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पर जोर दिया जा रहा है। तो अब बताओ इनमें से कौन सा गलत है? ए है, बी है, सी है कि डी है? तो हाँ प्रमोद कुमार फिफ्थ एनिवर्सरी, बिल्कुल सही कहा, ये फिफ्थ एनिवर्सरी है, ये चौथी एनिवर्सरी नहीं है, तो बस यही वाला गलत है, बाकी ये तीनों सही है। फोर्थ की जगह फिफ्थ कर लीजिएगा इसको। Very good Pramod, very good, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। गूगल टू इन्वेस्ट, देखिए यहां पर आपको बता दें, Google to invest 33,737 crore in Jio platform for how how much stake, यानी कि जो गूगल ने अभी रिलायंस पे इन्वेस्ट किया है उसके तहत उसने कितनी हिस्सेदारी ले ली है, ये गलत है यहाँ पर, केवल इतना देखिए आप, तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया है, तो कितने की हिस्सेदारी ले ली है? Seven point three percent, seven point five percent, seven point seven percent, seven point nine percent. बताओ भाई आंसर दो जल्दी से फटाफट, लोग सभी लोग आंसर देना शुरू करो इसका कि कितने की हिस्सेदारी ली है इसमें, ये बताओ। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर सी है, ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लूंगा। इसका आंसर जो है वो सी है, 7.7%, यानी रिलायंस में अब 7.7% की पार्टनरशिप जो है वो गूगल की होगी। सुंदर पिचाई ने डिक्लेयर कर दिया है आज। क्लियर एवरीवन? चलो भाई इसके बाद आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तिरालीसवीं बैठक है, ये सब चीज़ें आपको बता दी। ठीक है। अब देखो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एडीबी के बारे में उस दिन मैंने आपको बताया था कि एडीबी में क्या चीज़ें चल रही हैं। 7.7% फिफ्थ एनिवर्सरी, ठीक है। ADB is recently in news. Which of the following statement is true regarding the ADB? ADB was set for the economic purpose on 19 December 1969. ठीक है, और इसके बाद दिया है कि headquarter of ADB located in Mandul Mandaluyong Manila Philippines में इसका हेडक्वार्टर है। और election commission Ashok Lavasa is appointed as vice president, ये अपॉइंट हुए हैं। एडीबी हाल ही में खबरों में, एडीबी 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को आर्थिक उद्देश्य के लिए निर्धारित किया गया था। एडीबी का हेडक्वार्टर मांडयायुंग में मनीला में फिलीपींस में स्थित है। चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को इसके उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो अब बताओ भाई इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन कौन से स्टेटमेंट सही है, जल्दी भाई इसका आंसर बताओ।
ऑल आर ट्रू है, ठीक है। तो इसमें जो चारों स्टेटमेंट दिए गए वो सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। एशियन डेवलपमेंट Bank के बारे में जो सारे स्टेटमेंट दिए गए वो सब सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, क्वेश्चन नंबर एट पर हम आ जाते हैं जल्दी से। अब बताओ भाई, ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ये बताओ कि Hetero health care limited start supply of corona virus drug which is generic vaccine of remdesivir, ठीक है। अब ये इसमें एक चीज़ मेरे को बता दो कि ये जो कोरोना वायरस की वैक्सीन है जिसका नाम है रेमडेसिविर, ये वैक्सीन अब इंडिया में बेची जाएगी, ये इंडिया में बेची जाएगी। ये क्या है, एक इंजेक्शन है और ये आपको बता दें एंटीवायरल है। क्या है, एंटीवायरल है, एंटीवायरल इंजेक्शन है। ये इंडिया में किस नाम से बेचा जाएगा? कोवी फ्लेम के नाम के बाद, कोरोनिल के नाम से, कोवी फॉर के नाम से कि कोवी कोर के नाम से, किस नाम से ये बेचा जाएगा ये बता दो मेरे भाई, जल्दी से बता दो फटाफट कि किस नाम से ये बेचा जाएगा। रेमडेसिविर इंडिया में ये इंजेक्शन किस नाम से बेचा जाएगा? कोरोनिल, कोरोनिल के नाम से नहीं बेचा जाएगा। कोरोनिल जो है वो बाबा रामदेव की दवा है, ये बाबा रामदेव ने बनाई है, ठीक है। तो कोरोनिल जो है बाबा रामदेव वाली दवा है, कोरोनिल नहीं है, ठीक है। इंडिया में ये किस नाम से दवा बेची जाएगी तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर हो जाएगा सी, कोवी फोर के नाम से बेची जाएगी। यानी कि जो दवा है बेसिकली रेमडेसिविर, रेमडेसिविर इंडिया में कोवी कोवी फॉर के नाम से बेची जाएगी। बस ध्यान रखिएगा, सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। चलो अब ये जो एक क्वेश्चन है ये दो दिन पहले न्यूज़ में था, लेकिन आज इसमें कुछ चेंज कर दिया, इसलिए आज ये फिर से न्यूज़ में आ गया कि M S directed parliamentary paramilitary force to ban Facebook, which statement is true regarding this. देखो 89 ऐप जो जो हमारे जो फोर्सेज हैं, इंडिया की जो फोर्सेज हैं, उनके लिए 89 ऐप जो हैं, 89 ऐप क्लोज कर दिए गए, बंद कर दिए गए कि ये 89 ऐप जो है वो अब नहीं चलाए जाएंगे, 89 ऐप क्लोज कर दिए गए हैं। तो अब ये बताओ कि 89 ऐप तो क्लोज कर दिए गए, लेकिन इसके तहत जो 89 ऐप क्लोज किए गए, आज नया क्या कर दिया है भाई कि जो ये आया है। तो इसमें देखिए, गृह मंत्रालय ने अर्धसैनिक बलों को फेसबुक पर न केवल उनके उन कर्मियों को प्रतिबंध लगाने के लिए कहा है जो वर्तमान में सेवा कर रहे हैं, बल्कि पूर्व सैनिक के लिए भी कहा है। देखिए, मंत्रालय सीआरपीएफ, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी और एनएसजी सहित सभी अर्धसैनिक बलों को एक पत्र के माध्यम से 13 जुलाई 2020 को इसके बारे में निर्देश जारी किए हैं। एक्शन लेने और ऐप हटाने के लिए सुरक्षा बलों को 23 जुलाई तक का समय दिया गया है कि 23 जुलाई तक फटाफट जितने आर्मी मैन है वो सब ये ऐप अपने सिस्टम से हटा दें। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एक चीज़ समझ लो कि एक नई चीज़ आज ये जोड़ी गई है, वो ये है, इस वजह से आज ये चर्चा में रहा है कि 89 ऐप जो है वो क्लोज कर दी गई थी सारे सैनिकों के लिए। अब लेकिन कहा गया जो पूर्व सैनिक है, यानी कि जो कि पूर्व सैनिक है, एक्स मिलिट्री पर्सन है, एक्स मिलिट्री पर्सन, वो भी ये ऐप हटाएंगे। तो मैं आपको बता दूं ये आज एक नई चीज जोड़ी गई है। सेकंड थिंग इज, इसका आंसर आप लोग बताओ, ओनली 1 2 2 3 1 3 या ऑल आर ट्रू, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ सब लोग। प्रमोद क्या आंसर होगा बताओ भाई, अभिषेक क्या आंसर है?
ठीक है, तो अब देखो एक चीज़ और समझो, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये ऐप तो बंद किया जा रहा है 89 लोगों के, और आज एक्स आर्मी पर्सन जो थे उनके लिए भी बंद कर दिया गया है। तो मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बता दूं, जो 23 जुलाई का समय दिया गया है ये 23 जुलाई नहीं है। Great sir, carry on, these lectures are really helpful, thank you Pankil sir. ठीक है, तो अब आपको मैं बता दूं कि इसमें आंसर क्या है, जो थर्टी, ट्वेंटी थर्ड जुलाई का जो समय दिया गया है, एक्चुअली ये ट्वेंटी थर्ड जुलाई नहीं है, ये जो है वो आपका फिफ्टींथ जुलाई है। कौन सी जुलाई है? फिफ्टीन जुलाई है, यानी कि आज की डेट तक, अ, सैनिकों को ऑर्डर दिया गया कि भैया ये ऐप हटा दो। लेकिन मैं आपको बता दूं कोर्ट में इसके लिए सैनिकों ने केस कर दिया कि वैसे हमारी सोशल लाइफ नहीं होती, सैनिकों ने कहा भैया हमारी सोशल लाइफ है ही नहीं, और उसके बाद अगर आप फेसबुक और ट्विटर और ये सब भी बंद कर दोगे तो हमारी तो सोशल लाइफ बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो इन्होंने कोर्ट में केस कर दिया है और इन्होंने कहा है कि ये ऐप ना बंद किए जाएं। अभी ये कोर्ट में केस लंबित है। लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ और बताया, भारत सरकार ने कहा है कि हम इंडिया बेस्ड कुछ फेसबुक या ऐसे ऐप बनाएंगे जो आपके लिए यूजफुल होंगे, जिससे आप सोशली अपने घर और फैमिली से जुड़ सकेंगे और आपका डाटा भी चोरी नहीं होगा। एक्चुअली अभी सेना के जवान हनी ट्रैप में फंस रहे हैं बहुत ज़्यादा, इस वजह से गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया। प्लस चाइना की तरफ से जो हैकिंग हो रही है, सारे ऐप उसके पास कंट्रोल में रहते हैं मैक्सिमम, इस वजह से ये क्लोज किया गया था। ठीक है डियर, ओके चलो भाई नेक्स्ट आ जाते हैं फटाफट हम लोग। देखिए यहाँ पे मैंने डिटेल लगा दी है, देखो 15 जुलाई यहाँ डेट दी गई है, इसीलिए मैंने वहाँ पे बताया था। तो केवल उसका जो है, जो आंसर था ये वाला गलत था आपका, ठीक है, ये लास्ट वाला 3 वाला नहीं होगा, 1 एंड 2 सही हो जाएगा। ठीक है मेरे भाई, अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो भाई हम आपको बता दें, देखो इसमें बेसिकली मैं UPSC और State PCS और अदर एग्जाम से रिलेटेड पढ़ा रहा हूँ, तो बस टॉप क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चन कभी ना कभी आपके एग्जाम में आएंगे जरूर, बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आप, ठीक है ना। Consider the following statement, ISRO chief doctor K Sivan is nominated for the award of Von Karman award 2020। Von Karman award है ये आईएए देता है, ठीक है, यूएसए से संबंधित है। This award, award was establish in 1972, 1972 में अवार्ड एस्टेब्लिश हुआ था। This award is given by International Academy of Astronautics, International Academy of Astronautics के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता था। Founder was IAA was Von Karman, Von Karman ने आईआईए, आईएए बनाया था, ठीक है भाइयों। तो इसमें आ जाओ, इसरो के जो प्रमुख है डॉक्टर के सिवान वान करमान पुरस्कार के लिए नामित किए गए हैं। यह पुरस्कार उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापित किया गया था। यह पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री एकेडमी आईएए द्वारा स्थापित किया जाता है। आईआईए के संस्थापक वर्त जो थे वो वान करमान थे, वैन गलत लिखा हुआ, वान करमान है, ठीक है, इसको सही कर लेना, वान करमान है। बताओ भाई इसमें कौन कौन सा सही है, 10वें क्वेश्चन में कौन कौन सा सही है? इसमें सारे सही हैं, ठीक है भाई, आप लोगों के आंसर्स नहीं आ रहे लेकिन मैं आपको बता दूं इसमें सारे सही हैं, ठीक है। पहला, पहला, आ, पहला, तीसरा और चौथा, आ, या पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय, एक मिनट कुछ इसमें रॉन्ग हो गया, मैं आपको बताता हूँ, एक सेकंड, ये क्वेश्चन है आपका, हाँ कौन सा, किसने डी आंसर दिया है? रविंद्र रैना हाय, रेखा ने डी आंसर दिया है इसका, डी ऑल आर ट्रू, ठीक है। इसका बी आंसर होगा। बस एक चीज़ जो इसकी स्थापना है वो 1982 में हुई, बस केवल यही गलत है। वहाँ पर जो इस्टेब्लिशमेंट लिखा है वो 1972 लिखा हुआ है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट इसका 1982 में हुआ है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। देखो इससे वान करमान द्वारा दिया है, यह पुरस्कार 1982 में स्थापित किया गया था, 72 में नहीं। के सिवान को मिल रहा है जिन्होंने मिशन मंगल के लिए जो वर्क किया था, और दो भारतीयों को पहले मिल चुका है, भारतीय कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन को मिल चुका है, यू आर राव को 2005 में ये पुरस्कार मिल चुका है। 2005 के बाद 15 साल बाद ये अवार्ड फिर से मिल रहा है, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। देखो ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, क्रिटिकल क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से समझना इस चीज़ को, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके आएंगे ज़रूर, ठीक है। थोड़ा सा क्रिटिकल है लेकिन आसान है, समझ लो क्या है। Recently India joined the food and agriculture organisation. Recently India ने food and agriculture organisation join किया है, बेस्ड इन चिली। कहाँ पर है? चिली में स्थित है। चिली की कैपिटल सेंटियागो है, ध्यान रखिएगा क्या है, चिली की कैपिटल सेंटियागो है। Of the UNFO food and agriculture organisation, FAO क्या है? Food and agricultural organisation को होस्टेड, इसको को होस्ट किया है high level political forum site event on the international year of the international fruits and vegetable 2020 2021, यानी 2021 फ्रूट्स एंड वेजिटेबल ईयर्स के रूप में बता रहे हैं ये। In the meeting which of the following concern has expressed by India, इस मीटिंग में इंडिया ने कौन से अपने चीजों को एक्सप्रेस किया है, किस बारे में बताया है? तो इन्होंने बताया है कि किसानों को स्थानीय किस्म की अनुवांशिक रूप से सामान बनाने के लिए बीज विविधता को वापस लाना पड़ेगा। फलों और सब्जियों के सतत उत्पादन में खपत के माध्यम से स्वास्थ्य और पोषण संबंधी लाभ सभी को मिलने चाहिए। उच्च उपज वाली नस्लों की फसल की जीवित रहने की क्षमता को बढ़ा दिया, अतः इसे बढ़ाने की आवश्यकता है। देखो ये जो तीसरा पॉइंट है, हाई यील्डिंग ब्रीड्स जो आपके बीज होते हैं, have increase the survival ability of crops so it need to grow. यानी इनका कहना है कि जो बीज, जो बीज आपके उच्च नस्ल वाले हैं, जिनको कि बनाया गया कृत्रिम रूप से जिन बीजों को बनाया गया है, उनको वो लॉन्ग टाइम जीते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, देखो यहाँ पर सीधे हम आंसर पे ही आ जाते हैं, आप लोग थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज हो गए। मैं सीधे आंसर पे आ जाता हूँ। मैं आपको बता दूं कि इसमें है क्या कि ये जितने भी फल बनाए गए हैं, ठीक है, ये जो फल और सब्जियों से रिलेटेड जो बीज होते हैं, उनका कहना है जो नए बीज आ रहे हैं, यानी कि यील्ड, यील्ड बीज जो है, यानी कि जो आपके कृत्रिम जो उच्च उपज वाली नस्लों को जो बनाया गया है, ये बीज भारत ने कहा है कि भाई मेरे ये जो बीज होते हैं ये बीज बहुत बेकार होते हैं, ये जरा सा मौसम खराब होता है, ये स-, इसकी, इससे जो फसल होती है वो खराब हो जाती है, तो ऐसे बीजों को घटाना चाहिए। जो पुराने बीज चल रहे थे उन्हीं में कुछ डेवलपमेंट करके उन पुराने बीजों को लगाना चाहिए, क्योंकि वो लॉन्ग टाइम चलते हैं। यानी कि जो जेनेरिक बीज जो नए वाले आए हैं, मॉडिफाइड बीज हैं, उनको कम यूज़ करना चाहिए। और यहाँ क्या दिया गया, ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, तो ये गलत है। इसमें से तीसरा गलत है, पहला और दूसरा सही है, यानी कि first and second are true. इसका आंसर हो जाएगा ए, पहला और दूसरा सही है। Rekha ji D, Piyush Sharma hello sir ji hello.
तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाते हैं। देखो समझो इसको क्या है ये, मैं आपको बता दूं कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यार बहुत बढ़िया मशीन बनाई गई है, मैं आपको बता दूं, यूवी यानी अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजिंग डिवाइस शुद्ध, एक डिवाइस बनाई गई जिसका नाम है Shuddh, is developed by IIT Bombay. This device operated by the smartphone, smartphone से ऑपरेट की जाएगी। After activation of 15 minute this device sanitize the area of 10 by 10, which statement is are true. यानी कि अब देखो एक आईआईटी ने क्या किया है, एक शुद्ध नाम की डिवाइस बनाई है। किस नाम से बनाई है भाई? शुद्ध नाम से। शुद्ध नाम से एक डिवाइस बनाई हुई है और शुद्ध नाम की ये जो डिवाइस है, इस डिवाइस को जो बनाया है ये अल्ट्रा वायलेट किरणों का यूज करता है और ये जो आपका स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन से ये चल जाता है, एक्टिवेट करना पड़ता है स्मार्टफोन से, फिर ये चल जाता है। और जैसे ही आप स्मार्टफोन से इस अल्ट्रा वायलेट डिवाइस को एक्टिवेट कर देंगे, ये टेन बाई टेन का जो कमरा होगा उसको पूरा का पूरा सैनिटाइज कर देगा, यानी सारे कीटाणुओं को मार देगा। तो भाई बताओ इसमें से कौन सा सही नहीं है? पहला सही नहीं है, यूवी सैनिटाइजिंग डिवाइस शुद्ध आईआईटी बॉम्बे द्वारा बनाई गई है, या देखो दूसरा तो सही है, तीसरा भी सही है, पहले वाले में ही थोड़ा गड़बड़ है। पहले वाले में गड़बड़ क्या है मैं आपको बता दूं कि ये आईआईटी बॉम्बे द्वारा नहीं बनाया गया, ये आईआईटी कानपुर द्वारा बनाया गया। किसके द्वारा बनाया गया? आईआईटी कानपुर द्वारा बनाया गया। तो भाई जो कानपुर से अगर कोई जुड़ा हो तो एक बार थम्सअप जरूर दिखा दे, कानपुर या यूपी का कोई जो हो तो एक बार थम्सअप जरूर दिखा दो भाई कि आईआईटी कानपुर ने इतना बढ़िया डेवलपमेंट किया है, बहुत बढ़िया चीज़ बनाई है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर जरूर दे लोगे आप लोग। बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा? Who is appointed chairperson of the Hindu Publishing Group Private Limited? The Hindu के जो अभी थे वो मिस्टर राम थे, मिस्टर राम जो थे वो इसके हेड थे। अभी इनकी जगह पे किसको बनाया गया है? मालिनी पार्थसारथी को, एच डी कुमारस्वामी, राजीव चंद्रशेखर या एम के मुनीर को? किसको बनाया गया? आंसर दो भाई जल्दी से। फर्स्ट रॉन्ग है आईआईटी कानपुर। हाँ प्रमोद तुम्हारा आंसर सही है, आईआईटी कानपुर ने ही ये बनाया है। तो बताओ भाई आ, आप क्या बता रहे हो इसमें? ठीक है, पहला रॉन्ग है आईआईटी कानपुर। ये बताओ भाई इसमें कौन है? मालिनी पार्थसारथी है, एच डी कुमारस्वामी है, राजीव चंद्रशेखर है या एम के मुनीर है? किसने बनाया है इस चीज को ये बताओ भाई। ये जो है द हिंदू के हेड कौन बने हैं अभी रिसेंटली, ये बताओ भाई। एम के मुनीर गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। मालिनी पार्थ सारथी को बनाया गया, ध्यान रखिएगा मालिनी पार्थ सारथी को इसका हेड बनाया गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जो है बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताओ भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, देखो मैं, अरे शिट, आंसर आ गया, हाँ कोई नहीं। देखो मेरे भाई एक चीज़ बता दें इसमें आपको हम कि ये जो क्वेश्चन है यूपी, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है general electrical power India has, यानी कि जनरल इलेक्ट्रिक पावर इंडिया जो है उसने बजट किया multiple orders of the implement air quality control system technology in India of how much crore, कितने करोड़ से जो जनरल इलेक्ट्रिकल पावर इंडिया है उसने भारत में कितने करोड़ में वायु गुणवत्ता नियंत्रण प्रणाली प्रौद्योगिकी को लागू करने के आदेश दिए हैं। बताओ भाई, 850.69 करोड़, 851 करोड़, 800 सीआर या 855 करोड़, किसके बारे में आप बता रहे हैं? ठीक है, ए आंसर दे रहे हैं, ओ ए आंसर, ए आंसर। तो भाई ए आंसर किसने दिया? प्रमोद जी ने दिया है। ठीक है यार प्रमोद, तुम्हारा आंसर बिल्कुल सही है, तुम्हारे 90% आंसर सही होते हैं। तो ये ए आंसर प्रमोद आपका एकदम सही है। ठीक है, इसके लिए 850, यानी कि देखो होता क्या है कि जितनी भी पावर कंपनियां हैं ज़्यादातर कोल का यूज़ करती है, कोयले का यूज़ करती है, इससे धुआं बहुत निकलता है, वातावरण गंदा होता है। तो उस वातावरण को ठीक करने के लिए वायु गुणवत्ता नियंत्रण प्रौद्योगिकी प्रणाली लागू कर रहे हैं, जिसके लिए 850.69 करोड़ रुपए का यह बजट पास किया गया है। ठीक है भाई, समीर सैम वन, ठीक है, बिल्कुल सही है आपका, वन एकदम सही आ रहा है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। अटल इनोवेशन मिशन, बताओ भाई ये क्या होता है, अटल इनोवेशन मिशन क्या है, इसके बारे में कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। ठीक है, तो अटल इनोवेशन मिशन जो है, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एक सेकंड होल्ड करिएगा। हम्म, तो ये जो अटल इनोवेशन मिशन है इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि क्या है ये। ये जो अटल इनोवेशन मिशन है ये बनाया गया है आपका, एक मिनट, हाँ देख ले भाई क्या आंसर दे रहे हैं आप लोग। चलो इसका भी आंसर देना शुरू करो सब लोग। अटल इनोवेशन मिशन जो है नीति आयोग का एक प्रमुख कार्यक्रम है। अटल इनोवेशन मिशन जो है वो नीति आयोग का एक प्रमुख कार्यक्रम है। और अटल इनोवेशन मिशन उन होनहार स्टार्टअप्स का मदद करता है जो कोविड नाइन्टीन के नवाचारों की क्षमता रखते हैं। इनमें से कौन सा सही है? Only one, only two, both, none of these. तो मैं आपको बता दूं कि जो अटल इनोवेशन मिशन है ये भारत सरकार का एक प्रोग्राम है, ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। यानी कि फ्लैगशिप प्रोग्राम क्या होता है? फ्लैगशिप प्रोग्राम वो प्रोग्राम होते हैं जो लोगों की हेल्प करते हैं। तो नीति आयोग के साथ ये बनाया गया था। इसमें क्या है, स्टार्टअप्स में मदद दी जाती है, यानी कि जो भी बच्चे होते हैं जो आपके क्या नाम है पढ़ाई कर रहे हुए हैं, साइंस से रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट करते हैं, तो उनको ये स्टार्टअप्स के लिए पैसा देती है और मदद करती है। ठीक है भाई, तो इसका सी सही है, यानी कि दोनों आंसर इसके सही हैं। ठीक है, चलो अब आ जाओ आज के जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लाया हूँ स्टैटिक जीके के, वो ये हैं कि पर्सन इन न्यूज़, पर्सन कौन कौन न्यूज़ न्यूज़ में है, फटाफट इसके आंसर्स बताना शुरू करो भाई। ठीक है, ये है the central government has appointed the new director general of archaeological survey of India. केंद्र सरकार ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया है? V Vidyavati, S Sekharan, DPS Negi या अरुणिमा चक्रवर्ती? किसको बनाया जल्दी से बताओ। प्रमोद आपने तो आंसर ठीक दे दिया है। मोहम्मद तुफैल अंसारी, आपका आंसर ए आया हुआ है। चलो इसका आंसर बताओ। पर्सन इन न्यूज, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है, बताना है भाई, बताओ भाई कौन है? V Vidyavati, S Sekharan, DPS Negi या अरुणिमा चक्रवर्ती। तो मैं आपको बता दूं कि वी विद्यावती को बनाया गया है, ध्यान रखिएगा किसको बनाया गया है, वी विद्यावती को इसका हेड बनाया गया है। इसके बाद आप बात करते हैं, अभी हाल ही में वाजिद खान का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित है? बताओ भाई, अभी वाजिद खान का हाल ही में निधन हुआ है, वो किस क्षेत्र से संबंधित है? स्पोर्ट पर्सन है, सिंगर एंड म्यूजिशियन है, डांसर है या जर्नलिस्ट है, कौन है बताओ भाई? ए विद्यावती, हाँ ठीक है, ए विद्यावती। तो फाइल आपका भी आंसर सही है, ए है। इसका आंसर बताओ बेटा, sport person, singer and musician, dancer, journalist, Wajid Khan किस चीज से संबंधित रहे हैं? वाजिद खान का हाल ही में निधन हुआ है, वो किस क्षेत्र से संबंधित है? तो मैं आपको बता दूं वो सिंगर और म्यूजिशियन थे। क्या थे वो? Singer and musician. अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं जल्दी से हम लोग। Recently Bejan Daruwalla, Bejan Daruwalla died in which field he belong. अभी हाल ही में बेजान दारूवाला का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? बेजान दारूवाला किस क्षेत्र से संबंधित थे? एस्ट्रोलॉजर थे, बायोटेक इंजीनियर थे, जर्नलिस्ट थे या सीनियर न्यूज रिपोर्टर थे? क्या थे बताओ भाई? Astrologer, biotech engineer, journalist, senior news reporter, इनमें से ये क्या थे बताओ भाई? तो आंसर मैं ही दे दे रहा हूँ, ये एस्ट्रोलॉजर थे। क्या थे ये? एस्ट्रोलॉजर थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। Who has recently become the prime minister of Iraq? अभी हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जरूर जाएगा। Hassan Rouhani, Bashar al Assad, Mustafa al Kadhimi या शेख शेख हसीना वाजेद, कौन है बताओ भाई, जल्दी जल्दी से बताओ। दोबारा मैं पढ़ता हूँ, अभी हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बनाए गए हैं? अभी हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बनाए गए हैं? जल्दी से बताओ भाई, हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Hassan Rouhani, Bashar al Assad, Mustafa al Kadhimi, Sheikh Hasina Wazed, किसको बनाया गया है? Answer, answer fast, D, Mohammad Tufail Ansari. भाई देखो शेख हसीना वाजेद जो है, मैं आपको बता दूं, ये बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है। कहाँ की है? बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है। ए बताया है फिर मोहम्मद तुफैल आंसर <laughs> सारे आंसर बता दोगे Tufail? <laughs> B D A, B D A तीनों बता दिया भाई, बी डी ए गलत है, सी सही है। मुस्तफ़ा अल कादमी जो है, मुस्तफ़ा अल कादमी ये इराक के नए प्रेसिडेंट। हसन रूहानी ईरान के हैं, बशर अल असद सीरिया के हैं और शेख हसीना वाजेद जो है वो आपकी कहाँ के हैं? ये आपकी बांग्लादेश की हैं। क्लियर एवरीवन? कादमी, हाँ समीर सैम बिल्कुल सही है, आप कादमी एकदम सही बता रहे हैं। और लास्ट न्यूज़ जो आपके साथ आज डिस्कशन कर रहे हैं वो who has been appointed as the new director general of labour bureau, श्रम ब्यूरो का नया महानिदेशक किसे बनाया गया है बताओ भाई? श्रम ब्यूरो का नया महानिदेशक किसे बनाया गया है?
श्रम ब्यूरो का महा, नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? डीपीएस ने भी, मनोज आहूजा, कार्मेन या अर्जुन सिंघल, किसको बनाया गया बताओ भाई? कादमी हो गया, ठीक है, आप लोगों ने बता दिया। इसका आंसर बताओ भाई। Who has been appointed as the new director general of, there is a two live in a single channel. हाँ यार, दो लाइव चल रहे हैं, बिल्कुल सही कर रहे हो। एक मैथ का क्लास चल रहा है, एक हमारा क्लास चल रहा है, टेंशन मत लो। बहुत जल्दी UPSC का और यूपीपीएससी और स्टेट लेवल एग्जाम के अदर एग्जाम्स का एक चैनल बन रहा है, उस चैनल पे फिर हम लोग क्लास लेंगे, उस चैनल पे हम लोग इसको करेंगे, ठीक है। वहाँ पर फुल फिर डिटेल्ड में हम लोग यहाँ डिस्कशन करेंगे सारी चीज़ों का, ठीक है। तो जो चल रहे हैं वो अच्छे चल रहे हैं क्लासेस, ठीक है। चलो बताओ भाई, एक चैनल पे पांच पांच क्लासेस भी साथ में लाइव चलती है, इसलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको जो पढ़ना है उस हिसाब से आप देखो, ठीक है। समीर, समीर साहब ने डीपीएस ने भी, प्रमोद कुमार ने दिया है डीपीएस नेगी, तो भाई आप लोगों की बात नहीं काटी जाएगी, बिल्कुल सही आंसर है डीपीएस नेगी। तो भाई आज का सेशन कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में ज़रूर बताना, कमेंट में लिख करके बताओ कि सेशन कैसा लगा। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ और क्वेश्चन पूरे दिन में निकाल के मैं लाता हूँ, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में एक बार लिख के ज़रूर बताना कि सेशन आपको कैसा लगा और सेशन में आप और क्या चाहते हो, क्योंकि टॉप लेवल के क्वेश्चन इसमें अटैच करता हूँ मैं आपके लिए जो Current Affairs से रिलेटेड होते हैं, और आप क्या क्या चाहते हो ये कमेंट में लिख के। और सेशन अच्छा हुआ लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना अगर सेशन अच्छा लगता है। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि बिहार पीसीएस का और झारखंड पीसीएस का बैच 20 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। जिन बच्चों को रिक्वायरमेंट है Adda247 के साइट पर जाकर के ये बैच ले सकते हैं। और डियर आप लोगों को बता दें कि आप सब हमारे साथ जुड़े, सेशन को देखा, एंजॉय किया, तो thank you so much everyone. जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट।